एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बिग रैमी के साथ जुड़ा हुआ है कि रैमी कब कम्पीट करेंगे। आप लोगों ने कितनी ही बार मुझसे पूछा है और कोई एग्जैक्ट क्योंकि कंफर्मेशन थी नहीं अभी तक इस चीज़ के ऊपर, तो कहा नहीं जा सकता था। हालांकि अभी भी बहुत एग्जैक्ट कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन हाँ, जब एक एथलीट खुद ही बता दे कि वो कब कम्पीट करने वाला है तो उससे काफ़ी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग यही बात करेंगे कि रैमी का नेक्स्ट शो कौन सा होने वाला है और कौन सा वो शो होगा जिसमें कि कम्पीट करके क्वालिफाई करेंगे वो इस साल का Olympia खेलने के लिए। तो दोस्तों यही आज का वीडियो का टॉपिक है। दोस्तों कैसे हैं आप सब, मेरा नाम है विरल, आप देख रहे हैं all about Olympia YouTube channel. आगे बढ़ते इस वीडियो में और बात करते हैं आज इस टॉपिक पर। तो रैमी के लिए सबसे ज़्यादा अभी तक जो चांसेस बने हुए थे वो थे न्यूयॉर्क प्रो खेलने के। तो कहा जा रहा था न्यूयॉर्क प्रो सबसे बड़ा कंपटीशन है आर्नोल्ड क्लासिक के बाद में और रैमी के लिए अच्छा कंपटीशन रहेगा। इससे पहले भी वो क्योंकि दो बार उस कंपटीशन को जीत चुके हैं तो शायद इसमें भी खेले, लेकिन इस बार रैमी ये वाला कंपटीशन नहीं खेल रहे। और एक बहुत बड़ी बात ये भी है कि क्योंकि रमज़ान चल रहे होते हैं उस टाइम पर, तो न्यूयॉर्क प्रो उसी टाइम के बीच में आता है, तो मई के महीने में न्यूयॉर्क प्रो होगा और उस टाइम पर आ, क्योंकि रमज़ान चल रहे होंगे इस वजह से रैमी इस वाले शो को नहीं खेल पाएंगे। तो ये शो पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है, रैमी के प्लान से बाहर है। तो बात यह है कि क्योंकि जून में रमज़ान लगभग ख़त्म हो रहे हैं चार पाँच तारीख के आसपास, तो आ, उस महीने डेफिनेटली बिग रैमी कम्पीट नहीं करने वाले। उसके बाद आता है महीना जुलाई का, तो जुलाई में चांसेस है कि बिग रैमी कम्पीट करे। और जो अगस्त की तारीख है चार अगस्त, वो डेडलाइन है Olympia 2019 की क्वालिफाई करने की। तो इसका मतलब अगस्त चार से पहले पहले रैमी को कम्पीट करना है। और जहाँ तक ये जुलाई का वो महीना हो सकता है, अभी तक यही अंदाज़ा लगाया जा रहा था, पर बिग रैमी ने अभी एक इंटरव्यू में एक स्टेटमेंट में कहा है कि वो अगस्त के महीने में कम्पीट करेंगे। अब दोस्तों अगस्त के महीने में सिर्फ एक कंपटीशन आता है और वो आता है टैम्पा प्रो, और सिर्फ वही कंपटीशन होगा जो कि होगा एक तारीख को। इसका मतलब बिग रैमी टैम्पा प्रो के अंदर कम्पीट करेंगे और उसको जीत करके क्वालिफाई करेंगे इस साल के Olympia को खेलने के लिए। तो ये चीज़ बिग रैमी ने कही है और ये चीज़ उनके ट्रेनर ने उनके साथ में मिल करके जो भी है डिसाइड करी है। तो ये पूरा का पूरा एक तरह से प्लान है बिग रैमी का। और अभी तक हम सबको कन्फ्यूजन था कि वो कौन सा शो होगा। अब एग्जैक्टली मैं आपको बताऊं, आप लोग ये वाली क्लिप सुनिए, इसमें बिग रैमी ने क्या कहा है।
What's your game plan? What shows do you want to do?
Uh, yes, we'll compete in August.
August?
Yeah,
अब आप लोगों ने इस वाले क्लिप में देखा कि रैमी ने बोला है कि वो अगस्त के महीने में कम्पीट करेंगे और इतना कॉन्फिडेंस उनको है कि वो एक शो खेल करके क्वालिफाई कर जाएंगे।
Uh, but you said August, right? Which is like only like a month away from the Olympia.
yeah, yeah.
So you guys are very, yeah.
One one month and a half. Yeah,
So you guys are very confident that that's gonna qualify you to the Olympia.
yeah, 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 yeah.
Cool. That's good. Yeah, I like that confidence.
तो जैसे कि रैमी बोल रहे हैं कि लगभग डेढ़ महीने पहले Olympia से आ, होता है टैम्पा प्रो, और हमें भी मालूम है कि लास्ट शो यही है जो कि Olympia के लिए इनको क्वालिफाई करवा सकता है। पर इसमें मेरा ये मानना है कि क्या एकदम लास्ट का शो चूज़ करना ठीक रहेगा, क्योंकि होता क्या है ना कि जैसे कि हमें मालूम है बिग रैमी एक बहुत हाई पोटेंशियल के एक बहुत ज़बरदस्त एथलीट है, लेकिन अगर किसी भी कारण से किसी भी वजह से वो शो में नहीं खेल पाते या फिर अगर वो प्लेस नहीं हो पाते तो फिर इसके बाद कोई और चांस नहीं मिलेगा उन्हें दोबारा, और ये चीज़ उनको देखनी पड़ेगी। लेकिन अच्छी बात है कि रैमी के पास कॉन्फिडेंस है, रैमी के पास फिजिक है, उनका वो पोटेंशियल है उस लेवल का, और इसीलिए उन्होंने कहा है कि आ, उनका यही प्लान है कि अगस्त में एक शो खेलेंगे। तो ये जो बात रैमी ने बोली है इस इंटरव्यू में बोली है, लेकिन फिर भी मैं इसको ऑफिशियल नहीं बोलूँगा, क्योंकि जब तक रैमी अपने इंस्टाग्राम पेज पर या फिर किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पर इस चीज़ को ऑफिशियली कंफर्म नहीं करते तब तक कुछ भी माना नहीं जाएगा। लेकिन ये फिर भी एक सबसे क्लोज चीज़ है जिससे कि अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि रैमी नेक्स्ट शो कौन सा पिक करने वाले हैं। पर्सनली मुझे लगता था कि रैमी जुलाई का कोई ना कोई शो पिक करेंगे, क्योंकि जुलाई में शोज़ की भरमार है, जिनमें कि सबसे पहला शो यहाँ पर लगता है शिकागो प्रो का चार तारीख को है, उसके बाद में वैंकूवर प्रो आता है तेरह तारीख को, इक्कीस तारीख को आता है पोर्चुगल प्रो, और लास्ट आता है सत्ताईस तारीख को जो कि है जॉर्ज फेरा क्लासिक। तो ये चार शोज़ इसमें हैं जिसमें कि मुझे सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी एक्चुअली इनकी लग रही थी वैंकूवर प्रो में कम्पीट करने की, क्योंकि तेरह तारीख को ये हो रहा है और आ, अगर चार जून को, जैसे चार पाँच जून के आसपास अगर रमज़ान ख़त्म हो रहे तो उसके बाद एक अच्छा खासा टाइम इनको मिल जाएगा इस शो तक के लिए प्रिपेयर करने का, और वैंकूवर प्रो एक सही शो है, एक नामी शो है। लेकिन ठीक है, बिग रैमी ने बिल्कुल लास्ट का शो अभी चूज़ करा है, और यही है पूरा का पूरा इसमें स्टेटस। अभी ऑफिशियल जब भी वो बताएंगे तो हमें मालूम पड़ जाएगा। तो ये था दोस्तों मेरा इस वीडियो को बनाने का पर्पस, क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस सभी लोग पूछ रहे थे कि रैमी कब कम्पीट कर रहे हैं, कौन सा शो होगा, इस पर वीडियो बनाओ। तो ठीक है, अभी हमें काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो चुका है कि नेक्स्ट शो उनका होगा टेम्पा प्रो, और डेफिनेटली अब वो न्यूयॉर्क प्रो में तो कम्पीट नहीं करने वाले इस साल। तो ये एक चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई है अभी। और इस बार के लिए रैमी ने स्पेशली ये बात बोली है कि वो स्मॉल साइज़ के अंदर आएंगे। कितना स्मॉल कहा नहीं जा सकता, लेकिन हाँ इतना उनको समझ में आ गया है, बार बार एक तरह से ठोकर खा के उनको ये बात समझ में आ गई है कि उतना बल्कि उतना बड़ा 310 पाउंड्स पे आने में या 305 पाउंड्स पे कम्पीट करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि बिग रैमी अभी ये चीज़ समझने लग गए हैं कि बॉडी बिल्डिंग जो है उसमें कंडीशनिंग का बहुत बड़ा रोल है। और ये चीज़ देखी भी उन्होंने पिछले साल के शॉन रोडन ने फिल हीथ को बीट कर दिया, क्योंकि शॉन रोडन कोई बहुत ज़्यादा साइज़ वाले बॉडी बिल्डर नहीं है, बट क्योंकि बेस्ट कंडीशन बॉडी बिल्डर थे वो, इसी वजह से जीत उनको मिली। तो फाइनली ये चीज़ रैमी को अब समझ में आ गई है कि कंडीशनिंग इंपॉर्टेंट है। अब देखना होगा कि नील हिल उनको किस तरह से प्रिपेयर करते हैं और किस वज़न पर उनको उतारेंगे खेलने के लिए। पर्सनली जो हम सबका इसमें मानना रहता है और मेरा जो इसमें मानना है वो ये है कि दो सौ पचहत्तर एल बी एस के आसपास अगर बिग रैमी आते हैं ना, एकदम श्रेडेड और एकदम फुल, तो किसी भी बॉडी बिल्डर को फिर वो छोड़ेंगे नहीं स्टेज पर। और ये बात बिल्कुल फैक्ट है। और इस चीज़ का इससे बड़ा एग्जांपल हो ही नहीं सकता जो कि हमने इस बार ब्रैंडन करी के साथ में देखा था कि ब्रैंडन करी इस बार 240 एल बी एस पर उतरे थे आर्नोल्ड क्लासिक स्टेज पर, जबकि Olympia में 250 एल बी एस पे थे वो। और 10 पाउंड हल्का होने के बावजूद भी ब्रैंडन करी ज़्यादा बेटर लग रहे थे, ज़्यादा राउंडेड थे और ज़्यादा बेहतर मसल सेपरेशन लेकर के स्टेज पर आए थे। तो जब वो चीज़ वहाँ पर हो सकती है तो बिग रैमी अगर 270 275 एल बी एस पे आते हैं कम्प्लीटली श्रेडेड, कम्प्लीटली फुल, तो फिर रैमी एक डिफरेंट रैमी दिखेंगे जो कि वो हमेशा से बोलते हैं। तो देखना होगा कि रैमी कितना डिफरेंट दिखते हैं, क्या रोल रहेगा उनके ट्रेनर का इस चीज़ के अंदर। और डेफिनेटली इस बार वो 305 या 310 एल बी एस पे तो कम्पीट नहीं करने वाले, तो देखना होगा, ये सब तो आगे टाइम बताएगा। फिलहाल दोस्तों आप लोग मुझे बताएगा कि आप लोग कितने एक्साइटेड है बिग रैमी के लिए और जहाँ तक है यही वाला शो होगा, टैम्पा प्रो उनका शो होगा। और आप बताइएगा उनका डिसीजन कितना सही है, कितना गलत है, जो भी आपको नीचे कमेंट्स में लगता है वो लिखिए। अभी के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।